Hello everyone, welcome to the StatPro basic to advance full course tutorial series Let's start Hello everyone, welcome to the StatPro tutorial series आज की वीडियो में हम सीखेंगे यह जो आप फ्रेम सामने देख रहे हैं एक फ्रेम है इसको एनलाइज करेंगे और हम इसको डिजाइन भी करेंगे और इसमें केवल स्टैटिक्स लोड है यानि के कुछ पॉइंट्स लोड हैं कुछ हमारे इसमें यूडियल है और इन सभी लोड्स को हम एज्यूम कर रहे हैं कि यह हमारे डेड्लोड हैं ठीक है बहुत ही easy और fast तरीके से इसको कैसे बनाना है इस वीडियो की ये खुबी होगी तो start करते हैं सबसे पहले मैं क्या करूँगा सबसे पहले मेरा बनाने का तरीका क्या है सबसे पहले मैं यहां पर एक joint बनाऊगा ठीक है तो stat pro new project, meter, kilonewton करने के बाद add beam पे रहने देना है आपको finish और जो grid आई है उसके 0 पे click करके आपको grid को close कर देना है यह हमारा joint आ चुका है यह joint इस joint को node cursor से आपको इसको select करना है जब यह red हो जाए तो आपको जाना है translate repeat tool के उपर अब translate repeat tool के ऊपर चले गए अब हम इसकी reference को open कर लेते हैं file को और देखिए यह joint मैं बना चुका हूँ आपको select है और अब हमें x direction में एक column यह बनाना है दूसरा column यह बनाना है link करने से यह beam बन जाएगा और open base option पे click करने से यहां पे हमारा beam नहीं बनेगा ठीक है और यह spacing कितनी है 6 meter तो translate repeat tool में दुबारा गए direction क्या होगी x step 2 spacing 6 meter link open base ओके तो frame बन चुगा है उसके बाद सारी fix support है general में जाएंगे और general के बगल में support support पे click करने के बाद दूसरी side जाएंगे यहां पे देखो एक पहले से support है S1 S1 support का मतलब है कि किसी support को हटाना no support यहां पे create पे click करके हम एक fix support को add करेंगे fix support को add करने के बाद हम जैसे ही fix support पे click करते है हमारा mouse convert आता है node कर सारा में क्योंकि support लगती है हमारी nodes पे तो हमने nodes को select किया और assign to selected nodes पे option पे रहने के दिया और assign कर दिया तो fix support लग चुकी है अब next चीज़ नेक्स चीज़ के है इनकी property 400 by 400 हमारे column है और 400 by 300 हमारे V में M25 के हम बाद में बात करेंगे ठीक है तो मैं यहां पर support के ऊपर general के अंदर support के ऊपर है property फिर दूसरी side जाना है हमें हमेसा हमें यहां click करने के बाद यहां पर जाना होता है अब यहां पर है define का button इस define button के ऊपर click करना है और यहां पर rectangle सबसे पहले 0.4 यानि के 400 mm by 400 mm concrete material add property कर लेंगे वह यहां पर देखिए add हो चुकी है उसके बाद हम add करेंगे beam के लिए 400 by 300 add कर लेंगे close कर देंगे दोनों property आ चुकी है अब इन दोनों property को apply करना है beams के उपर और columns के उपर वह कैसे करेंगे पहली property पर मनें click किया जो column के लिए फिर drag करके सारे column select किये और assign पर click किया और yes R1 लिखा आगया इसका हमका reference property 1 property मिल चुकी है अब second property पर click किया drag करके beam को select किया और assign कर दिया और R2 इनके उपर आ चुका है property मिल चुकी है आप इस render view में देख सकते है property मिली या नहीं मिली इस पर click करेंगे तो आपको इस तरीके से with property cross section के साथ यह आपको दिखाई देगा इसके बाद आता है हमारा load लगाना एक six kilonewton का दोनों beam के ओपर UDL है और फिर एक 10-10-10 का आपका load लगा हुआ तो देखिए बहुत easy है है हम सबसे पहले general load and definition और यहां load case detail पर click करेंगे और add करेंगे यहां पर dead load और उसका title भी रखेंगे dead add close अब इस dead load के ओपर click करना है क्योंकि यह जितने भी load है हमारे beams के ओपर लग रहे हैं और beams को state from में बोलते हैं members और column को भी बोलते हैं member लोड लेंगे तो dead पर click करके add किया और इसके अंदर हमें लेना है member load करना है यूनिफॉर्म जिसकी intensity माइनस डाउनवर्ड के लिए six है add कर देंगे close अब देखें आप कोशन मार्क लगा है ने कि यहां पर property आ चुकिए इसे apply करना है इन दोनों beam के ऊपर तो मैंने इसको क्लिक किया beam select किये और assign to selected beam वाला option पर क्लिक होना चाहिए और assign load value के लिए shift plus v load की value आ जाएगी इसके बाद हम लेते है joint load एक इस joint पर एक इस joint पर एक joint पर लग रहा है जिनको हम बहुत सकते हैं fy force minus 10 ठीक है joint load को तो मैंने क्या किया dead पर click किया add किया और यहां पर nodal load में fy में डाला minus 10 add कर लिया और close यहां पर आ चुका है अब मैं यहां पर use cursor करता हूँ यहां पर चार option होते हैं किसी भी चीज को apply करने के लिए ठीक है second option के है जहां जहां पर cursor से click करूँगा वहां वहां पर property लग जाएगी cursor वाला option लिया assign लिया और मैंने joints पर click किया ठीक है यहां पर भी कुछ points लगावा है center पर same intensity तो dead पर मैंने click किया और add किया member load के अंदर concentrated force और intensity क्या है minus 10 d1, d2 कुछ नहीं डालना है क्योंकि load center में लग रहा है वो automatic center में ले लेगा इसको बिंदोना beam को select करके assign select और apply कर देना तो load लग चुका है ठीक है अब क्या करना है मैं print all पर करना है print and analysis and print यहां पर all पर click करना है जिससे सारा data हमारा output में आ सके अगर all पर नहीं करेंगे तो सारा data नहीं आएगा add clause अब इसको analyze करते है zero error double click करके किसी भी beam के ओपर हम bending moment check कर सकते है shear force check कर सकते है और इस tab में जाके हम deflection check कर सकते है अगर आपको screen पर देखना है तो आप post processing में जाएंगे with value अगर देखना है यह जो आ रहा है आपका green color का यह है deflection और इसका जो मैंने diagram को enhance किया है तो मैंने control press करके squirrel को move किया है तो देखे deflection आप deflection की value आपको check करें तो result में जाएंगे view value beam result और यहाँ पर है आपका deflection displacement annotate यह है आपका displacement अब displacement को यहाँ से हटा देते हैं देखे displacement का deflection का यह symbol है आप bending moment in z direction को activate करते हैं इसके diagram को भी थोड़ा बढ़ा कर लेते हैं और वहाँ result view value beam result के अंदर displacement को अठा के bending moment के तीनो value को annotate आपके यह आगे bending moment की values अब bending moment को बहटा देते हैं और shear force को click करते हैं इसके diagram को भी थोड़ा बढ़ा करते हैं और view value bending और bending के options को अठा के हम देखते हैं shear force annotate यह है shear force अब क्या करते हैं तीनो चारो पांचो value को यानि की bending में shear force deflection सभी को activate करके view value beam reset और सभी पे click कर देते हैं तो सारी value हमारी इस तरह सारती है अगर हम screen पर right click करके यहां पर structure diagram में यहां पर section full section कर देते हैं तो यह इस तरीके से दिखाई देगा ठीक है अब हमें इसको design करना है तो इसको हम normal ले लेते हैं यह रहा design करने के लिए आप जाएंगे post और यहां पर design का tab यह रहा यहां पर concrete यहां पर is456 ठीक है इसके बाद हमें यहां पर select parameter करने कौन कौन से parameter हमें यूज करने design के लिए इस पर click किया इस window को इधर ले आते हैं सारे parameter को इधर ले आते हैं हमें clear cover चाहिए इधर side में ले गए हमें चाहिए compressive strength हमें चाहिए steel की strength और हमें चाहिए percentage of steel okay चार parameter चाहिए और हम यहां पर unit change कर लेते हैं parameters के लिए millimeter और newton चाहिए अब define parameter में जाके हमने clear cover लिया है column के लिए 40 mm और beam के लिए 25 mm और add कर लिया है concrete की strength M25 तर तो 25 लेके add कर लिया और steel की जो grade है वो 500 ले ले लेते हैं add और ratio जो है 4% हमारा होता IS code के according add कर लेते हैं इन सभी option को देखे हुए आप यहां पर आ चुके है caution mark के yellow color का अब इनको apply करना है अपने structure के उपर clear cover 40 है हमारा column के लिए तो यह 2 column slutt के और assign कर दिया 25 clear cover beam के लिए है beam को slutt के assign कर दिया FC 25 all structure के लिए तो assign to view पे click के और assign कर दिया grade भी पूरे structure के लिए assign कर दिया और ratio भी हमारे पूरा structure के लिए assign कर दिया parameter assign करने के बाद हमें जाना है यहां पर command ठीक है इस command पे जाके हमें लेना है beam design क्योंकि हम beam design कर रहे है column भी लेना है और take off भी लेना है अभी हम slap तो करनी रहे है take off से हमें यह फायदा है जो take off command लिया है हमें बता देगा total weight of concrete अलग से total weight of steel पूरे structure तो यह beam वाला option है हमें apply करना है beam के उपर column वाला option हमें apply करना है column के उपर जो ज़्यादतर student गलती करते हैं वो जब assign कर रहे होते हैं तो यहां पर देखते नहीं है कि option कौंसा select है अगर assign to view select है तो सब पर assign हो जाता है माली जी आप beam design assign करना चाहरे है और assign to view पे click है तो column भी आपके beam के तरह design हो जाएंगे ठीक है इसके बाद आपको analyze कर देना है दुबारा से और यह आपका complete design हो चुका है किसी भी beam के ओपर double click करेंगे तो यह concrete design के tab आ जाएगा और आप यहां से चेक कर सके तो देखा मैंने beam के ओपर click किया concrete design पर लेकिन यह property column की तरह दिखा रहा तो मुझसे भी कुछ गलती हुई है कि मैंने beam के ओपर column की property add कर दिए तो मैं अब क्या करूंगा यह beam है और यह column है तो मैं क्या करूंगा beam की property beam के ओपर करूंगा दुबारा से assign और column को delete करके दुबारा से add करूंगा column design और column को मैं काफी बार यह हर किसी से गलती हो जाती है column को column के लिए select किया और assign अब दुबारा से analyze करते है done अब beam पर double click करके देखते हैं तो beam कितरा design हुआ है देखिए यहां पर top में 3 बार 12 के और bottom में 3 बार 12 के यह use कर रहा है अगर column की बात करें डबल क्लिक करके concrete तो column में देखिए इतने बार है 12 डाया के 8 बार और percentage of still .56 और ने use किया अब बात करते हैं जो take off command में ने बताया थ उसके लिए आपको यह output में जाना है थोड़ा सा weight करना है क्योंकि loading होती है इसमें कुछ पेची छोटा structure तो बहुत जल्दी हो जाए कि लास्ट में आप देखेंगे यहां पर यह चीज यह take off command में लेने से आया है कि हमार टोटल जो concrete का volume है वो use हो रहा है 3.8 cubic meter और जो हमारे बार यूज़ हो रहे है वो 8 mm का डाया और 12 mm का यूज़ हो रहा है जिनका weight है न्यूटन में 2165 साथ kg में convert कर सकते हैं और cost of steel आप किसी structure की निकाल सकते हैं और cost of material of concrete तो यह आपका था एक frame analyze और design करना अगर यह आपको वीडियो पसंद आई है तो please subscribe करना, like करना, share करना ना इस यूट्यूब चैनल पर civil engineer से लिटेड और other engineer से लिटेड बहुत सारी वीडियो आने वाली है अगर आपको stat नहीं सीखना तो यह टैप के लिए रिविट के लिए architecture के लिए इसको subscribe करके बली bell icon पर click जरूर करें अगर आप मेरे work को support करना चाहते हैं तो patron जो की description में लिंक दियावे महाँ पर जाके आप support कर सकते हैं तैंक यू